हेलो स्टूडेंट्स, मैं SANJEEV MISHRA अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सब स्वस्थ, मस्त और अपनी पढ़ाई में पूरी तरह व्यस्त होंगे। पाठ दो, ताई, लेखक विश्वंभर नाथ शर्मा कौशिक। विद्यार्थियों, हम लोग पाठ दो ताई पढ़ रहे थे और इसमें अभी तक हम लोगों ने यह पढ़ा कि रामजी दास और कृष्ण जी दास ये दोनों भाई हैं और रामजी दास रामेश्वरी पति पत्नी है, उनकी अपनी कोई औलाद नहीं है। कृष्णदास के दो बच्चे हैं, बड़ा बेटा है पाँच साल का मनोहर और छोटी बेटी है दो साल की <clears throat> चिन्नी। बाबूजी रामजी दास जिनको मनोहर और चुन्नी ताई ताऊ कहते हैं, ताऊ जी से उनका अत्यधिक प्रेम है, स्नेह है, लगाव है। दूसरी तरफ ताई है जो उन बच्चों को देखकर ईर्ष्या करती हैं, नफरत करती हैं और यहाँ तक कि वे चाहती हैं कि हमारी अपनी कोई औलाद हो जाए। वे रामजी दास से बार-बार इसके बारे में भी कहा करती हैं। रामजी दास उन्हें एक ही सलाह दिया करते हैं कि <clears throat> वंश जो है अपने बच्चों से नहीं चलता है, जरूरी नहीं कि अपने बच्चों से ही वंश चले, जरूरी यह है कि हम ऐसे कर्म करें कि हमारा हमारा नाम वर्षों वर्ष चलता रहे। उदाहरण के रूप में वे सूरदास और तुलसीदास जी का भी नाम लेते हैं और अपने क्षेत्र के एक समाज सेवक का भी नाम लेते हैं। आगे यह भी घटना घटित होती है कि एक दिन दोनों बच्चे एक छत पर खेलते हुए रामेश्वरी की गोद में जाते हैं। रामेश्वरी उन्हें प्रेम करने लगती है, लेकिन जब देखती हैं वे कि रामजी दास आए हैं तो वे उन दोनों बच्चों को धकेल देती हैं। यहाँ तक हम लोगों ने पढ़ा हुआ था और रामजी दास आ चुके हैं, पति पत्नी में आपस में बहस चल रही है। रामेश्वरी उन्हें बताती हैं कि जब एक ही घर में हम रहते हैं तो कभी-कभी वो गोदी में आते हैं तो प्रेम से उनसे बात करना भी पड़ता है। रामेश्वरी के मन में अपने देवर के बच्चों के प्रति जो कड़वाहट है, कड़वी भावनाएँ हैं, वह हम लोगों ने अब तक देखी हुई है। अब देखते हैं आगे। यह मेरा ताई पाठ का तीसरा वीडियो है, यहाँ तक हम लोगों ने पढ़ा हुआ है। बाबू साहब को बड़ा क्रोध आया। उन्होंने कर्कश स्वर में कहा, न जाने कैसे हृदय की स्त्री है, अभी अच्छी खासी बैठी बच्चों से प्यार कर रही थी, मेरे आते ही गिरगिट की तरह रंग बदलने लगी। कर्कश मतलब कठोर, स्वर मतलब आवाज।
यहाँ पे गिरगिट की तरह रंग बदलना, अर्थात मौका पाते ही व्यवहार में परिवर्तन कर देना। जब उनकी पत्नी ने पहले तो बच्चों को प्रेम किया, मनोहर को और चुन्नी को प्रेम किया, बाद में उन्हीं को खरी खोटी सुनाने लगी, तब रामजी दास को, ताऊ जी को बड़ा क्रोध इस बात पे आया कि अभी इस स्त्री ने उन बच्चों को प्रेम किया और अभी उनके लिए अमंगल भावनाएँ निकल रही हैं, उनके मरने की कामना कर रही है। जिस तरह से गिरगिट होता है, वह <clears throat> जिस वातावरण में रहता है उसी के अनुसार अपने आप को बदल लेता है, उसके शरीर का रंग बदल जाता है। उसी तरह से अपनी पत्नी को कहते हैं, उलाहना देते हैं, ताने देते हैं कि तुम भी एक गिरगिट की तरह, गिरगिट एक जो एक जीव होता है, पेड़ों पे पाया जाता है, उसी की तरह गिरगिट की तरह तुम भी अपना व्यवहार बदल रही हो। अगर प्रेम करना है बच्चों से तो प्रेम करो, अगर ईर्ष्या ही करनी है, नफरत ही करनी है तो नफरत करो, दिखावा किसी एक चीज का भी मत करो। वो अपने पत्नी को यही सलाह देते हैं, उन्हें गुस्सा भी आती है। रामेश्वरी ने इसका कोई उत्तर न दिया। अपने क्षोभ तथा क्रोध को वे आँखों द्वारा निकालने लगी। क्षोभ, क्षोभ मतलब दुख, क्रोध मतलब गुस्सा, आँखों द्वारा निकालने लगी। अर्थात पति की बातों को सुन करके उन्होंने मुँह से कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन मन में जो दुख पैदा हुआ और जो अपने पति के ऊपर गुस्सा आया, वे रो करके उसे प्रकट करने लगी। जैसे जैसे बाबू रामजी दास का स्नेह, स्नेह मतलब प्रेम, दोनों बच्चों पर बढ़ता जाता था, वैसे ही वैसे रामेश्वरी के द्वेष और घृणा की मात्रा भी बढ़ती जाती थी। द्वेष अर्थात ईर्ष्या, जलन, घृणा, घृणा भी वही है, नफरत। प्राय बच्चों के पीछे पति पत्नी में कहा सुनी हो जाती थी और राम और रामेश्वरी को पति के कटु वचन सुनने पड़ते थे। कटु अर्थात कठोर वचन। तो यहाँ पर लेखक यह बताते हैं कि समय बीतता चला गया और समय बीतने के साथ में रामजी दास का प्रेम बच्चों के ऊपर, मनोहर और उसकी बहन चुन्नी के ऊपर बढ़ता गया और उनकी पत्नी रामेश्वरी की घृणा और नफरत की भावना भी बढ़ती गई। जहाँ पति का प्रेम बढ़ रहा था, वहीं पत्नी रामेश्वरी की घृणा और नफरत की भावना भी बढ़ती जा रही थी। रामजी दास उस, इस बात को लेकर अपनी पत्नी को कई बार समझाते, दोनों में कहा सुनी हो जाती। कहा सुनी होना अर्थात विवाद हो जाना, झगड़ा हो जाना हो जाती और इस कारण से रामजी दास अपनी पत्नी को कटुवचन अर्थात कठोर बातें भी कहा करते थे कि तुम्हारा यह व्यवहार उचित नहीं है, गलत है। इसी प्रकार कुछ दिन व्यतीत हुए। व्यतीत होना अर्थात गुजर जाना। एक दिन नियमानुसार नियमानुसार का अगर हम संधि विग्रह करें, नियम धन अनुसार और स्वर संधि होगा ये। नियमानुसार रामेश्वरी छत पर अकेली बैठी हुई थी। नियमानुसार अर्थात उसके मन में इतनी कड़वाहट थी उन बच्चों के प्रति कि वह उनके साथ नहीं रहा करती थी, बल्कि अकेले ही रहकर सोच विचार में मग्न रहती, डूबी रहती। उनके हृदय में अनेक प्रकार के विचार आ रहे थे। अब यहाँ पर ध्यान रखेंगे कि आपका प्रश्न बन रहा था कि छत पर बैठी हुई रामेश्वरी के मन में आने वाले विचार या भाव, तो यहाँ से उत्तर बनेगा संजाल का, विचार और कुछ नहीं, अपनी निज की संतान का अभाव। तो पहला विचार आया निज मतलब खुद, संतान मतलब पुत्र या पुत्री, अभाव मतलब कमी। अब तो पहला संजाल का बॉक्स भरेगा कि अपनी निज की संतान का अभाव, पति की का भाई की संतान के प्रति अनुराग, अनुराग यानी प्रेम। दूसरी भावना भावना आ रही थी कि उनका, उनके पति ताऊ जी जिन्हें बच्चे कहते हैं रामजी दास, उनका कृष्णदास के बच्चों के ऊपर अत्यधिक प्रेम। आज कुछ देर बाद जब उनके विचार स्वयं उन्हीं को कष्टदायक प्रतीत होने लगे, कष्टदायक अर्थात कष्ट देने वाले, प्रतीत होना मतलब महसूस होना होने लगे, तब वह अपना ध्यान दूसरी ओर लगाने के लिए टहलने लगी। अब यहाँ पर दो बॉक्सेज हुए आपके संत आपके पास में कि रामेश्वरी के मन में उठने वाले विचार एक हुआ अपनी निज की संतान का अभाव, दूसरा हुआ पति का भाई की संतान के प्रति अनुराग अर्थात प्रेम। कष्टदायक प्रतीत होने लगे, तब वह अपना ध्यान दूसरी ओर लगाने के लिए टहलने लगी। तो अपना ध्यान दूसरी तरफ करने के लिए रामेश्वरी ने यह कार्य किया कि वे छत पर टहलने लगी। कुछ देर तक बैठी हुई रामेश्वरी वहां पर इन दो बातों में उलझी रही कि आखिर उनके पास उनकी अपनी औलाद नहीं है। साथ में उन्हें बड़ा दुख होने लगा कि उनके पति जो हैं रामजी दास, वे दे, उनके देवर के बच्चों के प्रति अत्यधिक प्रेम करते हैं। इन पर विचार करने लगी तो बाद में उन्हें खुद तकलीफ सी होने लगी, अर्थात मन उचट गया। तब उन्होंने कि कुछ और विचार किया जाए, इस उद्देश्य से छत पर घूमने लगी। वह टहल ही रही थी कि मनोहर दौड़ता हुआ आया। मनोहर को देखकर उनकी भ्रिकुटी, भ्रिकुटी अर्थात आंख की भौं, भौं आप जानते हैं जब आप क्रोध में होते हैं तो आपकी जो भौं है वह टेढ़ी हो जाती है। भ्रिकुटी चढ़ गई। भ्रिकुटी चढ़ जाना एक मुहावरा अर्थात क्रोधित हो जाना। और वह छत की चार दीवारी पर हाथ रखकर खड़ी हो गई। चार दीवारी जिसे आप बाउंड्री कहते हैं, छत की मुंडेर भी कहा जाता है, हाथ रखकर खड़ी हो गई। संध्या का समय था।
आकाश में रंग बिरंगी पतंगे उड़ रही थी। मनोहर कुछ देर तक खड़ा पतंगों को देखता और सोचता रहा कि कोई पतंग कटकर उसकी छत पर गिरे, क्या आनंद आए। देर तक गिरने की आशा करने के बाद करने बाद के बाद दौड़कर रामेश्वरी के पास आया और उनकी टांगों में लिपट कर बोला लिप, लिपट कर बोला, ताई हमें पतंग मंगा दो। रामेश्वरी ने झिड़क कर कहा, चल हट, अपने ताऊ से मांग जाकर। अब यहाँ पर आपका एक जो संजाल संजाल नहीं, प्रवाह तालिका बनती है, यहाँ से पहले दे दिया जाएगा। कुल पाँच बॉक्स रहेंगे, पहले में इतना लिखा रहेगा। संध्या का समय था। अब उसके आगे जो बातें हुई उसको अगले चार बॉक्स में भरना होगा। आकाश में रंग बिरंगी पतंगे उड़ रही थी एक बॉक्स में, दूसरे में मनोहर कुछ देर तक खड़ा पतंगों को देखता और सोचता रहा, दूसरे में सोचता रहा कि कोई पतंग कटकर उसकी छत पर गिरे। अगला आएगा, क्या आनंद आए। अगले में आएगा, देर तक गिरने की आशा करने के बाद दौड़कर रामेश्वरी के पास आया। ये जो है चार बॉक्सेस आपके हो जाएँगे। मनोहर कुछ अप्रतिभ, अप्रतिभ का मतलब होता है कि अप्रतिभ सा अर्थात बिना कुछ बोले, मूक जिसे कहते हैं, यानी बिना कुछ बोले अप्रतिभ सा होकर फिर आकाश की ओर ताकने लगा। थोड़ी देर बाद उससे फिर रहा न गया। इस बार उसने बड़े लाड से आकर अत्यंत करुण स्वर में कहा, लाड अर्थात प्रेम से, लाड, लाड मतलब प्रेम से, करुण, करुण मतलब दयनीय, दयनीय, दया से भरे हुए भाव में स्वर में कहा, ताई मंगा दो, हम भी उड़ाएँगे। इस बार उसकी भोली प्रार्थना, प्रार्थना का संधि विग्रह महत्वपूर्ण है। प्र प्लस अर्थना, ध्यान रखेंगे, प्र प्लस अर्थना, यह जो है आपका संधि विग्रह होगा और ईश्वर संधि होगी। प्रा, प्रार्थना से रामेश्वरी का कलेजा पसीज गया। कलेजा पसीज जाना मुहावरा है, इसका अर्थ होता है दया की भावना पैदा होना। पसीज गया। वह कुछ देर तक उसकी ओर स्थिर दृष्टि से देखती रही। स्थिर दृष्टि से देखना अर्थात लगातार एक टक देखना। फिर उन्होंने एक लंबी सांस लेकर मन ही मन कहा, यह मेरा पुत्र होता तो आज मुझसे बढ़कर भाग्यवान स्त्री संसार में दूसरी न होती। संसार का संधि विग्रह इसके पहले भी मैंने बताया। संसार अगर पहला अक्षर स होगा, उस पर अनुस्वार अर्थात बिंदी लगी होगी तो वहां पे सम प्लस सार हो जाएगा। इस बिंदी की जगह पे आधा म होगा, उस पर हलंत होगा, व्यंजन संधि। दूसरी न होती। निगोड़ा, निगोड़ा का अर्थ भी मैंने पहले बताया हुआ था, एक तरह की गाली है ये।
जिसके लक्षण अच्छे नहीं हैं। निगोड़ा मरा कितना सुंदर है, निगोड़ा मरा कितना सुंदर, अर्थात यह भी निगोड़ा मरा यानी गाली है, कितना सुंदर है और कैसी प्यारी बातें करता है। यही जी चाहता है कि उठाकर छाती से लगा ले। यह सोचकर उसके वह उसके सिर पर हाथ फेरने वाली थी कि इतने में उन्हें मौन देखकर बोला, तुम हमें पतंग नहीं मंगवा दोगी तो ताऊ जी से कह देंगे। यद्यप बच्चों की इस भोली बात में भी मधुरता थी, तथापि रामेश्वरी का मुंह क्रोध के मारे लाल हो गया। मुंह क्रोध के मारे लाल होना मुहावरा है, अर्थात होता अत्यधिक क्रोध आना, अत्यधिक गुस्सा आना। वह उसे झिड़क कर बोले, झिड़क झिड़क कर अर्थात डांट कर, डपट कर, जा कह दे अपने ताऊ जी से, देखें वह मेरा क्या कर लेंगे। अब यहाँ पर क्या बता रहे हैं लेखक कौशिक जी कि शाम के समय रामेश्वरी छत पर अकेली ही थी, वहां पर मनोहर आ गया आ गया। आकाश में रंग बिरंगी पतंगे उड़ रही थी। मनोहर के मन में भी पतंग उड़ाने की भावना आई। उसने पहले ताई से पतंग मंगवाने की बात कही, ताई ने इनकार कर दिया। बाद में फिर उससे जब नहीं रहा गया तब उसने फिर से ताई से कहा, तो ताई के मन में मनोहर को लेकर के एक मधुर भावनाएं पैदा हुई। वह सोचने लगी कि अगर यह मेरा बेटा होता तो मैं बहुत भाग्यशाली रहती, बहुत ही खुशकिस्मत रहती। और साथ में ही वो कह, कहती हैं कि यह बच्चा बहुत ही सुंदर है, बहुत अच्छी बातें करता है, प्यारी बातें करता है। उनका मन भी कर रहा था कि वो मनोहर को छाती से लगा लें और विचार ही कर रही थी अपने कलेजे से लगाने के लिए। तभी ताई को चुपचाप देख करके मनोहर ने कहा कि तुम नहीं मंगाओगी तो मैं अपने ताऊ से मंगा लूँगा। इतने में ताऊ का नाम आते ही उनके मन की जो मीठी बातें थी, मधुरताएं थी, वह मधुरता खत्म हो गई, वे क्रोधित हो गई और उन्होंने कहा तुझे मंगाना है ताऊ से तो मंगा ले। यहाँ पर हमें रामेश्वरी के हृदय की भावनाएं पता चल रही हैं कि रामेश्वरी का व्यवहार, उसका स्वभाव पल पल बदल रहा है। एकांत में देखकर मनोहर को छाती से लगाती हैं, अकेले से देखकर उनका मन उसे अपने कलेजे से लगाने की बात, कलेजे की से लगाने का मन करता है। वे उसे प्रेम करना चाहती हैं, लेकिन जैसे ही किसी को देखती हैं वैसे उसे झिटक झिड़क देती हैं। यह भावना उनके मन में आ रही थी। कारण यही था कि वे मनोहर से अत्यधिक प्रेम करती थी, लेकिन उस प्रेम को प्रकट नहीं करना चाहती थी। क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं उनका मन कहता था कि यह मेरा अपना बेटा नहीं है। यहाँ पे यद्यपि, यदि प्लस अपि स्वर संधि होगी, तथा तथा प्लस अपि स्वर संधि होगी। ये दोनों अद्य अव्यय शब्द हैं। यद्यप मतलब इसलिए, तथा मतलब तो। मनोहर भयभीत होकर उनके पास से हटाया और फिर सतृष्ण, सतृष्ण मतलब ललचाई आंखों से सतृष्ण नेत्रों से आकाश में उड़ती हुई पतंगों को देखने लगा। इधर रामेश्वरी ने सोचा, यह सब ताऊ जी के दुलार का फल है कि बल, बालिस्त बालिस्त मतलब बित्ते भर का, छोटा सा। बालिस्त मतलब जैसे आप कहते हैं ना कि तो तो बित्ते भर का है, छोटा सा है तो उसे बालिस्त भी कहता है। बालिस्त भर का लड़का मुझे धमकाता है, ईश्वर करें इस दुलार पर बिजली टूटे। बिजली टूटना अर्थात कि बहुत बड़ी मुसीबत आना। देखिए, अभी वही ताई जो उसे प्रेम करना चाहती थी, कलेजे से लगाना चाहती थी, अभी ताऊ का नाम आते ही वे उसके अमंगल की कामना करने लगी, उसके विनाश की कामना करने लगी, उस पर मुसीबत और विपत्ति आने की बात करने लगी। उसी समय आकाश से एक पतंग कटकर उसी छत की ओर आई और रामेश्वरी के ऊपर से होती हुई होती हुई छज्जे की ओर गई। छत के चारों ओर चार दीवारी थी। चार दीवारी अर्थात बाउंड्री, जिसे मुंडेर भी कहा जाता है। जहाँ रामेश्वरी खड़ी हुई थी केवल वहां पर एक द्वार था। द्वार मतलब दरवाजा, जिससे छज्जे पर आ जा सकते। छज्जा मतलब आगे बढ़ा हुआ छत जो होता है, जिसे बारजा भी कहते हैं, जिसे आज के समय में हम बालकनी कह सकते हैं। छज्जे पर आ जा सकते हैं। रामेश्वरी उस द्वार से सटी हुई खड़ी थी। मनोहर ने पतंग को छज्जे पर जाते देखा। पतंग पकड़ने के लिए वह दौड़कर छज्जे की ओर चला। रामेश्वरी खड़ी देखती रही। मनोहर उसके पास से होकर छज्जे पर चला गया और उससे दो फीट की दूरी पर खड़ा होकर पतंग को देखने लगा। पतंग छज्जे पर से होती हुई नीचे घर के आंगन में जा गिरी। एक पैर छज्जे की मुंडेर पर, मुंडेर मुंडेर मतलब वही छत के किनारे वाला जो भाग होता है उसे मुंडेर कहते हैं। मुंडेर पर रखकर मनोहर ने नीचे आंगन में झांका और पतंग को आंगन में गिरते देखा। वह प्रसन्नता के मारे फूला न समाया। फूले न, फूला न समाना अर्थात अत्यधिक प्रसन्न होना। यहाँ पे ता जो है वह प्रत्यय है। वह नीचे जाने के लिए शीघ्रता से घूमा, परंतु घूमते समय मुंडेर पर से उसका पैर फिसल गया। वह नीचे की ओर चला। नीचे जाते जाते उसके दोनों हाथ मुंडे, हाथों से में मुंडेर आ गई। वह उसे पकड़कर लटक गया और रामेश्वरी की ओर देखकर चिल्लाया, ताई। हुआ क्या कि मनोहर ललचाई आँखों से पतंगों को देख रहा था, तभी एक पतंग कट करके नीचे की तरफ़ आने लगी और भाग्य से वह पतंग रामेश्वरी जहाँ खड़ी थी उसी के पास से ही जाने लगी। आँगन खुला हुआ था, मुंडेर के जहाँ रामेश्वरी खड़ी थी वहीं से नीचे जाने का आगे का रास्ता भी था और वह पतंग वहीं पर गई। मनोहर ललचाई आँखों से पतंग को देखता हुआ खुशी से उसी पतंग को पकड़ने के लिए दौड़ा। वह यह भूल गया कि आगे जगह रिक्त है, खाली है। वह अगर आगे कदम बढ़ाएगा तो निश्चित है कि उसका पैर फिसलेगा और वह आँगन में जा गिरेगा। प्रसन्नता के मारे, पतंग पाने की इच्छा के मारे वह इस बात को भूल गया और वह आगे लपक कर मुंडेर से पतंग पकड़ने की कोशिश करने लगा। तभी मनोहर की गिर पड़ा और उसका पैर फिसल गया, वह गिर पड़ा मुंडेर से और नीचे जाते जाते उसने अपने दोनों हाथों से मुंडेर पकड़ ली। मुंडेर को पकड़कर वह लटका हुआ था मुंडेर को और रामेश्वरी को देखकर चिल्ला रहा था, ताई। अर्थात वह ताई से अपने बचाने के लिए बोल रहा था। तो यहाँ पे छोटा सा एक प्रश्न बनता है, छोटे छोटे कई प्रश्न बने कि गिरते समय मनोहर ने, गिरते समय मनोहर ने पुकारा, क्या पुकारा? उत्तर में होगा ताई। रामेश्वरी ने धड़कते हुए हृदय से इस घटना को देखा। उनके मन में आया कि अच्छा है, मरने दो, सदा का पाप कट जाएगा। यही सोचकर वह एक क्षण रुकी। देखिए, ताई का हृदय, रामेश्वरी का हृदय कैसे पलट रहा है, कैसे बदल रहा है। पल पल उनका मन, उनका स्वभाव, उनका तरीका बदल रहा है। जब उन्होंने देखा कि मनोहर छत से गिर गया है, दोनों हाथ से मुंडेर पकड़ा है, अगर हाथ छूट गया तो आँगन में गिरेगा, उसे चोट लग सकती है, बड़ी दुर्घटना हो सकती है। तो उन्होंने देख कर भी उसे अनदेखा कर दिया। उनको लगा कि जैसे उन्होंने जो मन्नत मांगी थी कि इस पर बिजली टूट जाए, अर्थात मुसीबत आ जाए, इसके ऊपर आपत आपदा आ जाए या परेशानी में आ जाए, जैसे उसकी यह इच्छा पूरी हो रही थी। उन्होंने फिर सोचा, यह तो बड़ा अच्छा हुआ कि यह गिरे और मर जाए, तो हमेशा इसे देख करके मेरे मन में जो भावनाएँ बेटे के लिए भावना पैदा होती है, यह भावना मेरी पूरी हो जाएगी। एक बात होती है, अंधा जो है सबको अंधा ही देखना चाहता है, जो जैसा है <clears throat> वह दूसरों को वैसा ही देखना चाहता है। तो यह भावना बड़े कम लोगों में होती है। सर्वे भवन सुखी न सर्वे संतु निरामय, अर्थात इस संसार में सभी सुखी हों, यह भावना सबके मन में बहुत कम होती है।
इसलिए उसने अमंगल की कामना की है तो उसकी मुँह मांगी मुराद पूरी हो रही है। अगर यह गिरेगा, मर जाएगा तो इसको देख करके हम, मेरे मन में जो कड़वाहट होती है वह नहीं होगी, द्वेष नहीं पैदा होगा, घृणा नहीं पैदा होगी। और इस बच्चे को लेकर के हमारे और हमारे पति के बीच में जो झगड़े होते हैं, विवाद होते हैं, वह नहीं होगा। प्रश्न यही आता है कि यहाँ पे कि मनोहर को गिरते देखकर ताई के मन में उठने वाला भाव या विचार, तो उत्तर होगा कि मरने दो, सदा का पाप कट जाएगा, यह उत्तर होगा। इधर मनोहर के हाथ मुंडेर पर से फिसलने लगे। वह अत्यंत भय तथा करुण, करुण मैंने कहा था दयनीय, नेत्रों, नेत्रों मतलब आंखों, यह स्त्रीलिंग है, नेत्रों से रामेश्वरी को देखकर चिल्ला, अरे ताई। तो यहाँ फिर से आया आपका कि मुंडेर पर से हाथ फिसलते समय मनोहर ने चिल्ला कर कहा, क्या चिल्ला कर कहा? अरे ताई। यहाँ पे देखेंगे तो यह आपका संयोजक चिन्ह, यह आपका दोहरा अवतरण चिन्ह और यह विस्मयादिबोधक चिन्ह। रामेश्वरी की आंखें मनोहर की आंखों से जा मिली। मनोहर की वह करुण दृष्टि, करुण अर्थात दया से भरी हुई दृष्टि, दृष्टि मतलब नजर, देखकर रामेश्वरी का कलेजा मुंह को आ गया। कलेजा मुंह को आना यह मुहावरा है आपका एक तरह का, जिसका अर्थ होता है कि जान निकलने की स्थिति हो जाना, अर्थात मृत्यु नजदीक दिखाई पड़ना। उन्होंने व्याकुल होकर मनोहर को पकड़ने के लिए अपना हाथ बढ़ाया। देखिए रामेश्वरी का व्यवहार कैसे बदल रहा है। अभी तक सोच रही थी क्या कि अच्छा है मरने दो, सदा का पाप कट जाएगा, लेकिन जब उन्होंने देखा, मनोहर की आंखों में देखा तो उन्हें प्रेम नजर आया अपने लिए, उन्हें अच्छा लगा और उन्होंने उनके मन में दया की भावना पैदा हो गई और वे व्याकुल हो गई, अर्थात परेशान हो गई और मनोहर को पकड़ने के लिए उन्होंने अपना हाथ आगे बढ़ा दिया। उनका हाथ मनोहर के हाथ तक पहुंचा ही कि मनोहर के हाथ से मुंडेर छूट गई, वह नीचे आ गिरा। रामेश्वरी चीख मारकर छज्जे पर गिर पड़ी। जैसे ही मनोहर को पकड़ने के लिए रामेश्वरी ने, ताई ने हाथ बढ़ाया, उनका हाथ पहुंचा ही नहीं था, तभी मनो, मनोहर के हाथ से मुंडेर छूट गई और वह नीचे आंगन में गिर पड़ा। मनोहर को गिरते देख करके रामेश्वरी को बड़ा दुख हुआ कि उन्हें लगा कि अब इसकी जान नहीं बचेगी और इस दुख के कारण वो भी जोर से चिल्ला कर, चिल्ला पड़ी और चिल्ला करके वहीं छत पर ही, छज्जे के ऊपर ही गिर पड़ी और बेहोश हो गई। रामेश्वरी एक सप्ताह तक बुखार से बेहोश पड़ी रही। अब यहाँ पर आपका महत्वपूर्ण संजाल बनेगा। बेहोश पड़ी रही, कभी कभी जोर से चिल्ला उठती और कहती, देखो देखो वह गिरा जा रहा है, उसे बचाओ, दौड़ो, मेरे मनोहर को बचा लो। वो कभी वह कहती, बेटा मनोहर, मैंने तुझे नहीं बचाया। हाँ हाँ मैं चाहती तो बचा सकती थी, देर कर दी। इस प्रकार के प्रलाप वह किया करती थी। प्रलाप करना अर्थात निरर्थक बात करना, वह बात करना जिसका कोई अर्थ नहीं होता। तो यहाँ पर लेखक यह बताते हैं कि इंसान के मन में कभी-कभी गहरे तक कोई और भावना और विचार छिपा होता है, वह दिखावे में कुछ और करता है। वास्तव में रामेश्वरी बहुत अधिक स्नेह मनोहर से किया करती थी, परंतु उनके मन में अपने बच्चे को लेकर जो भावनाएं थी, उस भावना के चलते वे मनोहर को प्रत्यक्ष रूप में प्रेम नहीं कर पाती। यह बात हमें तब पता चली जब मनोहर गिर पड़ा तो आंगन में, तो रामेश्वरी भी उसे गिरते देखकर चीख करके बेहोश हो गई। एक सप्ताह तक उन्हें बुखार रहा और वे बेहोश रही। अर्थात उनके हृदय को, उनकी आत्मा को इतना अधिक ठेस लगी हुई थी, इतनी अधिक चोट लगी हुई थी। यहाँ प्रश्न बनता है कि बुखार से बेहोश पड़ी ताई चिल्लाकर यह बातें कहा करती थी। आपके चार ऑप्शन है, तो वहां पे क्या क्या कहा उन्होंने? देखो देखो वह गिरा जा रहा है, उसे बचाओ। दूसरा, दौड़ो मेरे मनोहर को बचा लो। तीसरा, बेटा मनोहर मैंने तुझे नहीं बचाया। चौथा, हाँ हाँ मैं चाहती तो बचा सकती थी, देर कर दी। यहाँ पर ताई के हृदय में, उनके मन में मनोहर के प्रति कितना प्रेम है वह दिखाई पड़ता है। बेहोशी की हालत में कहते हैं इंसान सत्य बोलता है, और यहाँ पर उनके आत्मा हृदय में मनोहर के प्रति जो प्रेम है वह दिखाई पड़ा हमें। मनोहर की टांग उखड़ गई थी। टांग उखड़ जाना मतलब थोड़ी खिसक जाना, अपनी जगह से थोड़ा खिसक जाना। टांग बिठा दी गई। बिठा दी गई मतलब क्या हुआ कि प्लास्टर वगैरह लगाकर वह ठीक कर दी गई। वह क्रमशः क्रमशः अर्थात धीरे धीरे फिर अपनी असली हालत पर आने लगा। एक सप्ताह बाद रामेश्वरी का ज्वर कम हुआ। ज्वर अर्थात बुखार, बुखार कम हुआ। अच्छी तरह होश आने पर उन्होंने पूछा, मनोहर कैसा है? देखिए यहाँ पर रामेश्वरी के व्यवहार को, उनकी ममता, जैसे सीख वाली ताई में सीख वाली का व्यवहार अलग था, बाद में परिवर्तित हुआ, वैसे ही रामेश्वरी का भी व्यवहार है। पहले उनके मन में यह भावना थी कि भगवान करे इसकी मृत्यु हो जाए। अब उसको जब तकलीफ हुई तो उनको वो खुद दुखी हो गई। इतना ज़्यादा उनको तकलीफ हुई कि बेहोश हो गए, उन्हें बुखार हो गया। और जब होश में आई तो सबसे पहले उनके लिए जो सबसे ज़्यादा प्रिय था मनोहर, उसी का हाल चाल उन्होंने पूछा। रामजी दास ने उत्तर दिया, अच्छा है रामेश्वरी, उसे पास लाओ। मनोहर रामेश्वरी के पास लाया गया। रामेश्वरी ने उसे बड़े प्यार से हृदय से लगाया। आंखों से आंसुओं की झड़ी लग गई। आंसुओं की झड़ी लग जाना अर्थात अत्यधिक रोना, आंख से अत्यधिक आंसू बहना। हिचकियों से, हिचकियां आप जानते हैं कि रोते समय हिचकी आने लगती है, से गला रुध गया। गला रुध जाना अर्थात <clears throat> मुंह से शब्द न निकलना। रामेश्वरी कुछ कुछ दिनों बाद पूर्ण स्वस्थ हो गई। पूर्ण स्वस्थ हो जाना अर्थात पूरी तरह स्वस्थ हो गई। अब वह मनोहर और उसकी बहन चुन्नी से द्वेष नहीं करती। द्वेष अर्थात ईर्ष्या, नफरत। और मनोहर तो अब उन उसका प्राणाधार हो गया। प्राणाधार संधि विग्रह, प्राण प्लस आधार। अगर हम समास करें तो प्राण का आधार तत्पुरुष समास होगा, हो गया। और प्राणाधार हो जाना मुहावरा है, अर्थात उनके जीवन जीने का कारण बन जा गया। उसके बिना उन्हें एक क्षण भी कल नहीं पड़ता। कल नहीं पड़ना अर्थात चैन नहीं आता। तो यहाँ पर राम, जब रामेश्वरी को होश आया तो उन्होंने मनोहर को बुलाया, उसे प्यार किया, अपने हृदय से लगा लिया और रोने भी लगी। उन्हें अपनी गलतियों पर पश्चाताप था, पछतावा था। वो इतना रो रही थी कि उनको हिचकी आने लगी, मुंह से शब्द नहीं निकल रहे थे। कुछ दिनों में वे स्वस्थ हो गई। अब उनके मन में मनोहर और उसकी बहन चुन्नी के लिए द्वेष नहीं रह गया, बल्कि अत्यधिक प्रेम पैदा हो गया। और मनोहर तो उनके जीवन जीने का आधार बन चुका था। अब बिना उन दोनों बच्चों के उन्हें चैन नहीं मिला करता था। इस तरह से <clears throat> हमने इस पाठ में पढ़ा कि ताई की जो भावनाएं थे वो पल पल बदल रही थी। उनके मन में अत्यधिक बदलाव आता जा रहा था। यह भी हमें शिक्षा मिली कि हमें अपने परिवार के जो बच्चे हैं उनसे ही प्रेम कर लेना चाहिए। अपनी औलाद नहीं है तो उन्हें अपनी औलाद मानकर पालना पोसना चाहिए। प्रत्येक व्यक्ति के हृदय में प्रेम की भावना होती है, उसको जागने का अवसर, उचित अवसर नहीं मिलता तो वह द्वेष या घृणा में बदल जाती है।
बच्चों, अगर आपको मेरा पढ़ाना अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो शेयर कीजिए तथा कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए कि आपको मेरा पढ़ाना कैसा लगा।